तो फाइनली गाइस यहाँ पे आ चुका है अपना Advance Server एंड गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे उन सारे अपडेट्स के बारे में। लाइक गाइस यहाँ पे देख सकते हो गेम के अंदर कुछ न्यू फीचर आने वाले हैं, इसके अलावा कुछ न्यू सेटिंग एंड कुछ अपडेट तो ऐसे हैं जो कि भाई पूरा का पूरा गेम को चेंज करके रख देगा। तो चलो मैं आपको बताता हूँ एक एक करके उन सारे चेंजेस के बारे में जो कि ob44 update में आपको दिखने वाला है। तो जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर देना। तो फटाफट से करते वीडियो का स्टार्ट बिना किसी देरी के।
चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ।
ओके सो गाइस यहाँ पे जो पहला अपडेट है वो ये है कि अब हम लोग गाड़ी चलाते हुए भी कॉइन को कलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो बस आपको अपनी गाड़ी को कॉइन के पास लेके जाना है एंड आपको जो कॉइन है वो मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस दूसरा जो अपडेट है वो भी गाड़ी को लेकर के है कि सेटिंग के अंदर आपको व्हीकल करके एक अलग से न्यू सेटिंग दिखने को मिलेगा। अब यहाँ पे क्या है कि इससे जो गाड़ी चलाने वाला कस्टम हुड होता है, जो गाड़ी चलाने का बटन होता है, उसको आप लोग अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो, अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। ये आपको 200 एंड 100 दोनों पे दिखने को मिल जाएगा, ठीक है। अभी तक ये वाला ऑप्शन नहीं था, हम लोग इस चीज को अपने हिसाब से सेट नहीं कर पाते, लेकिन अपडेट के बाद आपको ये चीज भी दिखने को मिलेगा।
क्या बात कर रहा है?
इसके बाद गाइस यहाँ पे जो तीसरा अपडेट है जो कि सबसे ज्यादा ओपी होने वाला है और गाइस वो है अपना न्यू गन जिसका नाम है एफ जी एल ट्वेंटी फोर। अब गाइस दिखने में तो ये भाई छोटा मोटा गुठली के टाइप का है, लेकिन काफी ज्यादा खतरनाक है क्योंकि ये जो गन है भाई आग छोड़ता है। अब अगर आप लोग इससे किसी एनिमी को मार दोगे तो उसके पिछवाड़े में आग लग जाएगा एंड वो दुम दबा के भागेगा। मजे की बात तो गाइस ये है कि इससे आप लोग एनिमी को ग्लोबल के आर पार भी मार सकते हो। अगर कोई सोनिया डिमिट्री का यूज करके रिवाइव पा रहा तो वहां पे छोड़ दो, देख सकते हो एक बार में तीन चार ग्लोबल को तो ये ऐसे ही फोड़ देता है। और इससे भी गैस सबसे ज्यादा खतरनाक तो ये है कि ये किसी भी कवर के आर पार मार सकता है, यहाँ तक कि गैस दीवार के आर पार भी लाइक they सकते हो। मैंने यहाँ पे छोड़ा एंड रॉकेट के टाइप का गैस छूटता है, देख सकते हो यहाँ पे इसका जो आग है वो दीवार के उस पार कुछ इस तरीके से निकल रहा। तो समझ सकते हो भाई ये जो है पूरा मेटा को चेंज करने वाला है, काफी तगड़ा गन होगा। एंड मजे की बात तो गैस ये है कि ये एक मिनी वेपन है, मतलब कि तीसरा वाला गन है, ठीक है। अब गैस यहाँ पे बोल दो इसके अलावा जो ऑग है उसके अंदर हम लोगों को अब जो है तीन चिप का तीन लेवल का ऑप्शन मिलेगा। और मजे की बात तो ये है कि यहाँ पे आपको चिप लगाने की जरूरत नहीं है, आप लोग ऑग गन को उठाओगे, उससे फायरिंग करोगे, एनिमी को किल करोगे तो अपने आप वहां पे जो है लेवल अप करने का ऑप्शन आएगा कुछ इस तरीके से, जो कि आप बैकग्राउंड पे देख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे जो प्लाज्मा गन है जो कि आपको याद होगा वो गन भी गैस रिटर्न आ चुका है तीन चिप के साथ, अब हम लोगों को गेम के अंदर दिखने को मिलेगा। एंड ये जो गन है प्लाज्मा वो पहले से और भी ज्यादा ओपी कर दिया गया है, इसका जो एनर्जी रिकवरी है वो पहले से फास्ट किया गया है। साथ ही साथ गैस यहाँ पे जो डेटा फायर डैमेज वगैरह को भी इंक्रीज किया गया है, ठीक है।
हाय, ये तो लेटेस्ट न्यूज़।
उसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो सीएस के अंदर हम लोगों को ड्रैगन दिखने को मिल रहा कुछ इस तरीके से भाई, काफी तगड़ा लग रहा दिखने में। अब गाइस यहाँ पे क्या है कि ये बेसिकली एयर ड्रॉप लेके आता है, जैसे अभी के टाइम पे क्या है कि दो तीन राउंड के बाद आता है स्पेशल एयर ड्रॉप, वैसे ही गाइस ये जो है लेके आएगा एयर ड्रॉप, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि ये जो है इस तरीके से इधर उधर घूमते रहेगा, आपको उसको डैमेज देना है। यहाँ पे करीब एक हजार का आप लोग डैमेज उसको दे देंगे तो वो जो है मर जाएगा एंड जो ड्रॉप है वो नीचे गिर जाएगा कुछ इस तरीके से। एंड ड्रॉप से भी आपको काफी तगड़े तगड़े चीज मिलेंगे। यहाँ पे गाइस एक न्यू आइटम आपको ड्रैगन फ्रीज करके दिखने को मिलेगा, एक न्यू टाइप का ग्रेनेड। अब इससे इसका काम क्या है कि जब आप लोग इसको यूज करोगे तो ये एक ही जगह पे तीन चार बार फूटेगा, ठीक है, ब्लास्ट होगा, जिससे कि एनिमी को डैमेज पड़ेगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको मिलेगा एक शूज ये वाला, जिससे कि आप थोड़ा सा उछल फान कर सकते हो। ये I think आपको इसके बारे में पता होगा। बट ये जो ड्रैगन वाला सीन है भाई, ये मेरे को काफी तगड़ा लगा कि ये ड्रॉप लेके कुछ इस तरीके से यहाँ पे घूमते रहता है पूरे एरिया में, दिखने में काफी ज्यादा ओपी लग रहा। आप लोग बताओ कमेंट बॉक्स में कि ये वाला जो अपडेट है आपको कैसा लगा, इसको आप लोग दस में से कितना नंबर दोगे। इसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो अब जो है लॉबी पे हम लोग जब किसी एनिमी पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे उसका नाम हम लोगों को दिखने को मिल रहा है एंड साथ ही साथ हम लोग जो है उसको रिक्वेस्ट भी भेज सकते हैं। एंड यहाँ पे हम लोगों को इमोजी सेंड करने का ऑप्शन आ रहा है। इसके अलावा उसका आउटफिट को भी हम लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर गाइस मैं आपको बता दूं कि सोशल आइलैंड में हम लोगों को फिर से माइक ऑल का ऑप्शन दिखने को मिल रहा है, जो कि पहले के टाइम पे था। आप लोगों ने यहाँ पे काफी ज्यादा मजा किया होगा, मेरे को पता है। एंड ये वाला ऑप्शन शायद से आपको फिर से दिखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे क्या होगा कि जो भी बंदा माइक ऑन करके बोलेगा उसके ऊपर जो है माइक वाला सिंबल बनेगा कुछ इस तरीके से। एंड जब आप उस पर क्लिक करोगे, किसी भी बंदे पे क्लिक करोगे तो आपको उसका नेम दिखेगा। वहां से आप चाहो तो उसके साउंड को, उसके माइक को ऑफ भी कर सकते हो एंड वहां पे आपको रिपोर्ट करने का भी ऑप्शन आएगा। अब देखो तो ये वाला जो सोशल आइलैंड का है ऑप्शन है, ये सिस्टम मेरे को काफी तगड़ा लगा। इस
जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप?
इसके बाद गाइस मैं आपको बता दूं कि गेम के अंदर हम लोगों को अपना एक न्यू कैरेक्टर कैरोस करके दिखने वाला है, जिसका गाइस यहाँ पे फेस रिवील तो हो चुका है। इसको बोल सकते हो भाई वुकोंग का छोटा भाई। एंड बेसिकली ये जो है एक पैसिव कैरेक्टर होने वाला है। इसके अलावा गाइस बोल दो एक दो कैरेक्टर और है जो कि अभी टेस्टिंग पे चल रहा, तो इन सब के ऊपर गाइस मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के दूंगा जहां पे हम लोग इन सब की एबिलिटी को अच्छे से चेक करेंगे, अच्छे से टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको वो वीडियो देखना है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके रख दो, आपको काफी ओपी ओपी वीडियो दिखने वाला है। इसके बाद गाइस यहाँ पे देखो बात करें लॉबी का, तो देखो लॉबी पे आप लोगों को स्टेटस करके एक न्यू फीचर दिखने को मिल रहा। अब यहाँ पे बेसिकली तीन ऑप्शन है, अगर आप लोग इस पे क्लिक कर दोगे तो क्या होगा कि कोई भी आपको जो है अपने टीम के लिए इनवाइट नहीं कर पाएगा। ऑनलाइन पे क्लिक करोगे तो कोई भी आपको जो है अपने टीम के लिए इनवाइट कर सकता है, लेकिन अगर यहाँ पे आप लोग कर दोगे डू नॉट डिस्टर्ब पे तो फिर जो है आपको कोई भी इनवाइट नहीं कर पाएगा, ठीक है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे देखो आप लोग जाओगे प्रोफाइल पे, पहले तो एक चीज नोटिस करो कि यहाँ पे जो देखो को-, कोने में ऊपर जो हमारा अवतार होता है वहीं पे हम लोगों को जो लेवल है वो दिखने को मिल रहा है, वहां पे लिखा हुआ आ रहा। इसके अलावा आप लोग जाओगे प्रोफाइल पे तो यहाँ पे एक रिवार्ड का ऑप्शन आ रहा। अब यहाँ पे क्या है कि जो आपका नेक्स्ट लेवल का रिवार्ड होगा, लाइक यहाँ पे मैं अभी सोलह लेवल का हूँ तो सत्रह लेवल पे मुझे कौन सा रिवार्ड मिलेगा वो चीज आपको यहाँ पे पहले ही दिखाया जा रहा, ठीक है। ये
ओ अच्छा।
इसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो हम लोग जब सेटिंग पे जाते हैं एंड जो सेंसिटिविटी है, अब क्या है कि गाइस आप लोग किसी भी सेंसिटिविटी को 200 तक कर सकते हो। अभी तक जो है लास्ट ऑप्शन हाईएस्ट ऑप्शन हम लोगों को 100 मिलता है, लेकिन अब देख सकते हो भाई 100 से सीधा डबल कर दिया गया है। एंड ये सब पे है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ जनरल रेड डॉट पे है, सारे पे सबके हम लोगों को 200 दिखने को मिल रहा। तो मतलब कि भाई अब जो है गेम की सेंसी पहले से और भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ा होने वाला है। आप लोग बताओगे इसके अभी के टाइम पे आपको 100 जो सेंसी है वो कम पड़ता है या फिर ज़्यादा पड़ता है? मेरे हिसाब से तो भाई अब जो है मैं 200 करके खेलूंगा और पटापट सबको हेडशॉट मारूंगा।
अरे बाबा!
इसके बाद गाइस यहाँ पे जो अगला अपडेट है जो कि आप लोग देख सकते हो, अब आप लोग किसी भी एनिमी को नॉक करोगे तो नॉक होने के बाद उसके पास आपको एक शील्ड देखने को मिलेगा, कुछ इस तरीके का उसके मुंडे के आगे एक शील्ड बना होगा, ठीक है। अब इस शील्ड का क्या काम है वो तो मैं सही से चेक नहीं कर पाया। I think यहाँ पे वो जो है नॉक होने के बाद उसको डैमेज कम पड़ेगा क्योंकि उसके आगे शील्ड बना हुआ है, ठीक है। बट भाई यहाँ पे जो पिछवाड़ा है वो तो खुला हुआ है तो वहाँ पे तो मार ही सकते हैं।
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये, अश्लील है ये लौंडा।
उसके बाद गाइस यहाँ पे देखो आप लोग जाओगे अपने प्रोफाइल पे तो यहाँ पे हम लोगों को रोल करके एक न्यू फीचर, एक न्यू ऑप्शन दिखने को मिल रहा। अब क्या है कि आपके गेम प्ले के हिसाब से यहाँ पे आपको जो है एक रोल दे दिया जाएगा, रसर का या फिर स्नाइपर का, सपोर्टर का, ठीक है। लाइक जैसे यहाँ पे मैं यूज करता हूँ स्नाइपर, ठीक है। तो अब ये वाला फीचर आएगा, मैं गेम खेलूंगा वहाँ पे मैं ज़्यादा स्नाइपर चलाऊंगा तो मेरा ये जो यहाँ पर का जो लेवल है वो जल्दी जल्दी बढ़ेगा। तो फिर यहाँ पे जो है मुझे स्नाइपर का एक रोल मिल जाएगा जो कि मैं दिखा सकता हूँ, जैसे ग्लोरी वगैरह होता है ना, वेपन ग्लोरी, ये सब, उस तरीके से यहाँ पे आपको वो रोल भी दिखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये वाला फीचर भी मेरे को काफ़ी तगड़ा लगा। जो लोग ई स्पोर्ट प्लेयर है या फिर ई स्पोर्ट खेलना चाहते हैं उन लोगों को टीम बनाने में ये काफ़ी ईजी होगा। इसके बाद गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो पिन करने वाला ऑप्शन होता है भाई इसको और भी ज़्यादा अच्छा कर दिया गया है पहले के मुकाबले। अब क्या है कि आप किसी एनिमी से फाइट ले रहे हो, उसको डैमेज दे रहे हो एंड उसके बाद फिर जैसे ही आप लोग पिन वाले पे क्लिक कर दोगे वो ऑटोमेटिक से उस जगह पे उस एनिमी पे पिन कर देगा एनिमी से ही, जिससे कि आपके एनिमी आपके टीममेट को पता चल जाएगा, ठीक है। अभी तक क्या होता था कि वहाँ पे भाई उसको लेके जाओ एनिमी के पास एंड वहाँ पे छोड़ोगे तभी वहाँ पे पिन होगा, लेकिन अब ऐसा नहीं है, ठीक है। आप किसी भी साइड देख रहे हो, आप एनिमी को फायरिंग करोगे वहाँ पे क्लिक कर दोगे सीधा वो एनिमी पे ही पिन करेगा। इसके अलावा गाइस क्या है कि काफी सारे हम लोगों को न्यू आइकन भी दिखने को मिल रहा। अभी के टाइम पे गाइस क्या है कि अगर आप लोग किसी स्क्वाड के लास्ट बंदे को किल कर देते हो तो वहां पे लिख के आता है टीम वाइपर, ठीक है। इसी तरीके से आपको और भी काफी सारे न्यू चीजें देखने को मिलेगा। लाइक आप लोग वन बी टू करोगे, अकेले एक ही स्क्वाड के दो बंदे को मार दोगे तो लिख के आएगा वन बी टू हीरो, इस तरीके से वन बी थ्री करके, ठीक है। एंड अगर आपने आपको किसी एनिमी ने मार दिया उसके बाद फिर आप रिवाइव पाके फिर से उसी एनिमी को किल करोगे तो वहां पे एक अलग टाइप से पिन बनेगा, एक अलग टाइप से आइकन बनेगा, ठीक है। मतलब कि और भी काफी सारे न्यू आइकन को ऐड किया जाएगा जो कि दिखने में तो काफी सही लग रहा एंड गेम को और भी ज्यादा मजेदार बनाएगा। इसके अलावा किस यहाँ पे बोल दो कि गेम के अंदर कुछ कैरेक्टर है जिसकी एबिलिटी को भी चेंज किया जाएगा हर अपडेट की तरह, बट वो चीज अभी नहीं अभी नहीं दिख रहा गाइस, I think एक से दो दिन के बाद दिखेगा। एंड इसके अलावा गाइस यहाँ पे कुछ वेपन्स को भी चेंज किया जाएगा, लाइक ऐसे यहाँ पे जो ट्रोगन हो गया उसको और भी पहले से बेकार किया जाएगा, ठीक है। तो इन सब के ऊपर गाइस मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के दूंगा। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब करके रख दो। आई होप कि गाइस ये वीडियो आपको समझ में आ चुका होगा, आपको पसंद आया हो। अब आप लोग बताओ कमेंट बॉक्स में कि कौन सा अपडेट है जो कि आपको सबसे अच्छा लगा एंड कौन सा अपडेट है जो कि आपको सबसे बेकार लगा, ठीक है। तो गाइस यार मैं मिलता हूं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, टेक केयर।